हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार कढ़ी पकोड़े की रेसिपी। गर्मी के दिन हो या फिर कोई भी मौसम में ये कढ़ी पकोड़े खाने में सच में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। और तो और ये पकोड़े बहुत ही सॉफ्ट और जूसी भी बनते हैं। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं ये पकोड़े। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक बड़े से बर्तन में ऐड करेंगे एक कप दही। दही मैंने खट्टी वाली ली है। कढ़ी बनाने के लिए खट्टी दही का ही इस्तेमाल किया जाता है। अब इसी सेम कप से हम इसमें ऐड करेंगे दो कप पानी। दही और पानी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जब दही और पानी अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप से थोड़ा सा कम बेसन। अब बेसन को भी हमें इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। बेसन का कोई भी लम्स इसमें ना रहे, इस तरह से हमें इसे दही में अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पर बेसन भी दही में अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इस घोल में ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड करेंगे नमक। इन सभी चीज़ों को भी हमें दही में अच्छे से मिक्स कर लेना है। सारी चीज़ें दही में अच्छे से मिक्स होनी चाहिए और किसी भी चीज़ का लम्स इसमें रह ना जाए, इस तरह से हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर अब कढ़ी का घोल बनकर तैयार हो गया है। अब हम इस घोल को ढककर साइड में रख देंगे। इसके बाद हम लेंगे एक छोटा प्याज और दो हरी मिर्ची। इन्हें हमें इस तरह से बारीक काट लेना है। अब यहाँ पर हम एक बॉल में ऐड करेंगे एक कप बेसन और बेसन में हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब हम इन सारी चीज़ों को बेसन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब सारी चीज़ें बेसन में अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। पानी हमें एक साथ पूरा नहीं डालना है, वरना ये घोल पतला भी हो सकता है। इसका हमें गाढ़ा घोल तैयार करना है, तो जितनी ज़रूरत हो उतना ही हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे पकोड़े का घोल बनकर तैयार हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप, बिल्कुल इसी तरह का हमें घोल तैयार करना है। तो चलिए अब हम इस घोल से कढ़ी के लिए पकोड़े तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हम एक पैन को गरम करेंगे और इसमें ऐड करेंगे तेल। पकोड़े तलना है तो तेल थोड़ा ज़्यादा ही ऐड करना है।
तो देखिए यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और इसमें एक एक करके सारे पकोड़े ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को एकदम हाई नहीं करना है, वरना पकोड़े ऊपर से तो पक जाएँगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएँगे। तो इन्हें हम एक साइड से फ्राई होने देते हैं और जब ये पकोड़े एक साइड से फ्राई हो जाए तब हम इन सारे पकोड़ों को पलट देंगे और दूसरे साइड से भी इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। पकोड़ों को हमें दोनों साइड से लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है। इससे पकोड़े अच्छे से फ्राई हो जाएँगे और अंदर से कच्चे नहीं रहेंगे। तो यहाँ पर पकोड़े दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है इनमें। अब हम गैस को बंद कर देंगे और पैन में से तेल निकालकर इसमें सिर्फ दो चम्मच ही तेल रहने देंगे। अब हम तेल को गर्म होने देंगे और जैसे ही तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच राई, आधा छोटा चम्मच जीरा और दो सूखी लाल मिर्च। इन्हें हम अच्छे से चटकने देंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने दो लहसुन की कलियाँ ली है। इसे हम इस तरह से क्रश करके तेल में ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे चार चम्मच करी पत्ते। इसे भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हम कढ़ी के लिए तड़का तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई हैं। अब हम इस तड़के में ऐड करेंगे कढ़ी वाला घोल, लेकिन ऐड करने के पहले इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस घोल को तड़के में डाल दिया है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम करके हम इसे लगातार चम्मच से चलाते जाएँगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। यहाँ पर कढ़ी मुझे थोड़ी गाढ़ी लग रही है, इसलिए मैं इसमें एक कप पानी और ऐड कर रही हूँ। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने कढ़ी के घोल में पहले नमक ऐड किया था, पर अभी मुझे नमक थोड़ा कम लग रहा है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा और नमक ऐड कर रही हूँ। नमक को कढ़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कढ़ी में उबाल आने देंगे। तो देखिए कढ़ी में अब उबाल आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और कढ़ी को पाँच मिनट तक उबलने देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए पकोड़े। पकोड़े को हम कढ़ी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें एक मिनट तक कढ़ी के साथ और कुक करेंगे। अब यहाँ पर कढ़ी के साथ पकोड़े अच्छे से कुक हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और कढ़ी पकोड़े को सर्व कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, बनकर तैयार हो गए हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार कढ़ी पकोड़े।
इसे मैं आपको काट कर दिखाती हूँ, ये पकोड़े कितने सॉफ्ट बने हैं, एकदम मुंह में घुल जाने वाले। गरम गरम चावल के साथ ये कढ़ी पकोड़े खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर देना। मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।